ओम शान्ती आज है 12 नवंबर 2021 की साकार मुर्ली आए सुनते हैं बाबा के महवाक्यों को मीठे बच्चे हर एक पाठ धारी आत्मा आधा समय सुख आधा समय दुख का पाठ बजाती है यहाँ भी इशरिय लौ है प्रेश्न बाब जो समझाते हैं यहाँ समझानी बच्चों की बुद्धी में यतार्त रीती कब बैठीगी उत्तर जब बुध्धी शुद बनेगी जितना जितना जो पुरुशार्थ करखाद निकालते जाएंगे उतना बाप की समझानी बुध्धी में बैठती जाएगी अभी तक बच्चे सतो तक भी मुश्किल पहुँचे हैं हरे का पुरुशार्थ अपना है कोई सतो है तो कोई तमो भी है लेकिन बनना है सतो प्रधान गीत दूर देश का रहने वाला ओम श्यान्ती जब मेले वाप प्रदशनी में बच्चे समझाते हैं तो जो समझाने लायक बाते हैं वह जरूर समझानी पड़े इसमें यह तो जरूर समझाना पड़े कि सब ब्रधस आत्माओं का बेहद का बाप एक ही है यह भी पूछना पड़ता है कि भारत का आदी सनातन धर्म क्या है वे तो आदी सनातन हिंदू ही समझते हैं इसलामी बौधी क्रिश्यन आदी को मालुम है कि हमारा धर्म किसने और कब स्थापन किया भारत वासियों का हिंदू धर्म है वा देवी देवता यहा किसने और कब स्ठापन किया यह भारत वासी बिलकुल ही नहीं जानते यह बिलकुल जरूरी बात है समझाने की यह किसके भी ध्यान में नहीं आता है प्राचीन भारत देश गाया जाता है प्रनतो उन्हों को यह पता नहीं कि हमारा आदी सनातन देवी देवता धरम है हिन्दू तो कोई धरम ही नहीं है अब तुम बच्चे जानते हो कि पांच हजार वर्ष पहले देवी देवता धरम था बरोबर उसमें लक्षमी नारायन राज्य करते थे वहापने को हिन्दू नहीं कहलाते थे अच्छा हिंदु धर्म का भी कोई समवत होना चाहिए विक्रम समवत जो कहते हैं हो सकता है जब से देवताईं वाम मार्ग में जाते हैं तो अपने को हिंदु कहलाना शुरू करते हो तब से विक्रम समवत भी कहते हो तो आधा आधा हो गया उसमें उनको आदि सनातन देवी देवता नहीं कहेंगी समवत कहा जाता है जब धर्म स्थापन होता है वहां किसने स्थापन किया विकर्म समवत तो रावन ने स्थापन किया उसमें सबके करम विकर्म होते रहे करम अकर्म विकर्म नाम तो है न तो विक्रम राजा का बेसमवत चलता है वहा तो गया आधा समय अब यहाँ विक्रम समवत हिंदूओं का समवत तो नहीं है तो यहाँ पूछना चाहिए कि भारत का आदि सनातन देवी देवता धर्म कब स्थापन हुआ मालुम तो पड़े ना यहाँ बहुत नाजुक बाते हैं जब यहाँ मालुम पड़े तब हिसाब लगा सकें कि नई तुनिया धी फिर दिन रात जरूर होते हैं आधा आधा जरूर होगा यहाँ एक इशरिय लौ है यहाँ समझानी देना है जरूर ऐसा कभी कोई ने समचार नहीं दिया है क्रिश्यन का भी आदा सुख आदा दुख का पार्ट चलेगा यहाँ तो हम समझाते हैं इसमें सारे हिस्ट्री जोग्राफी आ जाती है मिनुश्य जो भी आते हैं उनको दुख सुख का पार्ट मिला हुआ है एक दो जर्म लिए आएंगे तो भी आधा आधा होगा यहाँ एक इशर्य लौ है प्रदश्नी में जब सुनते हैं अच्छा अच्छा करते हैं बाहर निकनने से ही भूल जाते हैं बिरला कोई ध्यान देते हैं कोई एक मास आकर भी गुम हो जाते हैं कोई दस मिनट समझते कोई एक घंटा कोई तो कुस में आकर चलते चलते ठक जाते हैं ऐसे सेंटर्स पर होता रहता है कैसे दैवी संप्रदाय बन रही हैं यहाँ भी वंडर है नई दुनिया का धर्म पुरानी दुनिया में स्थापन हो रहा है यहाँ बातें तुम बच्चों की बुद्धी में आती हैं बाप दौरा तुम अपने 84 जन्मों को जान चुके हो बाप कहते हैं मैं 84 जन्मों की कहानी सुनाने आता हूँ तो जरूर पिछाडी में ही आकर सुनाएंगे ना दौापर के बीच में तो सुनाना सकी जबकि पिछाड़ी वाले जन्म अभी लिये नहीं है राजियों का ग्यान द्वापर में मिलना सके महाभारत लड़ाई भी द्वापर में लगना सके महाभारत लड़ाई के बाद ही सत्युग स्थापन होता है अर्थात देवी देवता धर्म स्थापन होता है उनसे पहले ब्रह्मन धर्म स्थापन होता है, तो जरूर ब्रह्मा द्वारा स्थापन करते होंगे, तो ब्रह्मन जन्म लेते होंगे ना, विराट रूप जो दिखाया है, उसमें शिव को भी नहीं दिखाया है, तो ब्रह्मनों की चोटी भी नहीं दिखाई है, प्रदर्शन चितृ में भी विराप रूप वाला चित्र होना ज़रूरी है ब्रम्हा द्वारा पहले जरूर ब्राहमन रचेंगे फिर वह ब्राहमन कब और कहा रचते हैं ब्राहमनों का है संगम शुद्रों का है कल्युग अब तुम अपने को कहलाते हो प्रजा पिता ब्रह्मा कुमार कुमारियां प्रजा माना ही मनुश्य स्रिस्टी तो जरूर ब्रह्मन होंगे क्राइस्ट को क्रिश्यन धरम का पिता कहेंगे यहां है प्रजा पिता भगवान ब्रह्मा द्वारा मनुश्य स्रिस्टी रचते हैं ऐसे नहीं क्राइस्ट द्वारा बौधियों द्वारा रचते हैं मनुश्य स्रिस्टी शुरू ही ब्रह्मा से होती है तो जरूर पहले पहले ब्रह्मन ही रचेंगी ब्रह्मनों को फिर देवता बनाते हैं विराठ रूप भी भारत में ही दिखाते हैं और धरम वाले विराठ रूप बनाना सकें यहाँ नई नई बातें बाप ही समझाते हैं नई पॉइंट्स भी निकलती रहती हैं पुरानी भी निकलती रहती हैं क्योंकि नई नई बच्चे को भी कुछ नई कुछ पुरानी पॉइंट मिलनी चाहिए जो समझें जब तक अल्फ बे बुद्धी में नहीं हो तो और क्या समझेंगी तुम जानते हो अल्फ बे किसको समझाना बड़ा सहज है बाप तो सब का एक है वह आते भी जरूर है शिव जयंती भारत में ही मनाते है प्रंतु भारतवासियों को यहाँ पता नहीं कि शिव जयंती क्या है ना ब्रम्हा विश्नु शंकर का पता है ना श्री क्रिशन का श्री लक्षमी नारायन का राज्य कब था यहाँ भी नहीं चानते क्राइस्ट होकर गए उनके पोप की सारी लिस्ट होगी प्रंतु भारतवासियों को यहाँ पता नहीं कि यहाँ लक्षमी नारायन वे भारत में राज्य करके गए हैं जो भी चित्र बनाते पूजा करते उनका उक्यूपेशन बिलकुल ही नहीं जानते देवताओं से फिरक्षत्रियों ने राज्याई कैसे ली क्या लड़ाई की राज्याई बदली होती है तो जरूर कोई ने विजे पाई वहाँ तो यहाँ बात ही नहीं वहाँ तो अच्छी तरह राज्य देते हैं मनुश्य तो कितने अंधियारे में हैं तुमको कितनी प्रदशनी मिलती है ऐसे भी नहीं सब बातें किसको याद रहती हैं नहीं तो बाबा ने जो समझाया वहाँ सब प्रदशनी में समझाना चाहिए प्रदशनी में एक दिन आते हैं फिर दूसरे दिन आते नहीं कुछ भी पता नहीं पढ़ता है कि समझते हैं वह नहीं ओपीनियन में लिखाना चाहिए कि पहले हमको यहाँ पता नहीं था तो देवी देवता धरम कहां गया समवत बताओ हिंदु धरम कब से शुरू हुआ हरे क्या क्या समस्ते हैं यहाँ किसको पता नहीं पढ़ता ओपीनियन रखने वाला भी चाहिए तुम सिद्ध करके बताते हो पांच हजार वर्ष का यह चक्र है लिखो समवत आदी का किसको मालुम तो है नहीं यहाँ बाती कोई शास्त्र में सुनी हैं फिर हमने कहां से सीखी तो हमको सिखाने वाला जरूर भगवान होगा भगवान भी गर यहाँ बातें कोई समझाना सके यहाँ भी जरूर कोई तन में आएगा परमात्मा ज्यान का सागर है परम पिता परमात्मा ब्रम्हा द्वारा स्थापना करते हैं आदी मध्य अंत की नौलिज देते हैं उनका नाम है शिव भक्ती मार्ग में उनके धेर नाम रख दिये हैं कम से कम देड़ लाख अपनी अपनी भाशा में उनके नाम रखते हैं बच्चों को रोज कितना समझाते हैं प्रंतु अजुन शुद बुद्धी बने नहीं है पुरुशार्थ करते रहेंगे तो खाद निकल जाएगी अब तक तो बच्चे सतों तक भी मुश्किल पहुँचे हैं उसमें भी कोई तमो सतो प्रधान सतो रचो तमो इसमें भी नंबरवार हैं हरेक का पुरुशार्थ अपना अपना है इसमें मनुश्यों की है विनाश का लेवि पृत बुद्धी सिर्फ पांडवों की थी पृत बुद्धी उन्हों की विच्चय हुई असुर और देवता हैं दोनों मनुश्य ऐसे नहीं की असुरों की कोई भ्यानक शकल होती है वह तो लड़ाई में गोले गैसादी से बचने लिए ड्रेस पहनते हैं वह है आसुरी संप्रदाय तुम हो राम संप्रदाय क्योंकि तुमने पांच विकार छोड़े हैं पवित्र बन सारे विश्व पर तुम राज्य करेंगे तुमहारी कोई के साथ लड़ाई नहीं है बाबा कितनी बातें समझाते हैं कोई मास तो आकर फिर ठक जाते हैं फिर समझा जाता है तकदीर में नहीं है साधारण प्रचा में तो आएंगे प्रचा तो धेर बनने वाली है, अभी भी देखो प्रचा कितनी है, किस तरफ अनकी कमी होने कारण मनुश्य भूख में भी मर जाती है, कोई तरफ बारिस नहीं होने कारण अकाल भी पढ़ जाता है, इसमें गवर्मेंट क्या करेगी, ये तो नैचरल कैलमिटेज हैं, अब त तो होना है, तो तुमने जो सक्षातकार किया है, वह सब प्रैक्टिकल में होगा, सक्षातकार में एक रिशन का महल देखेंगे, सारा तो नहीं देख सकेंगे, अच्छा देखेंगे, विनाश हुआ, शरीर चोड़ेंगे, तो सब कुछ भूल जाएंगे, सारी दुनिया खत उसे लेकरंद तक सब नौलेज है, मूल वतन, सुक्ष वतन का चक्र कैसे फिरता है, सारी नौलेज बाप ने दी है, जिसमें जितना जास्ती ग्यान, उतना जास्ती नशा रहता है, अभी हम मास्टर नौलेज़ फुल हो गए, फिर जब विनाश होगा, हमारा शरीर खलास हो जाकर प्रंस प्रंसस बनेंगे, मनुश्य तो पढ़कर जाकर अपनी अपनी कमाई करते हैं, बाप कहते हैं, हम कोई कमाई नहीं करते, हम तो तुम कमाई करते हो तो गवाते भी हो, तुमको सारा आदी मध्यांत का ज्यान है, बाबा को भी ज्यान है, जो बैठकर समझाते है पार्ट अनुसार फिर बाबा भी चले जाते हैं निर्वान धाम सभी आत्माएं भी चली जाएंगी वहाँ फिर जिन जिन का पार्ट होगा वहाँ फिर राज़ानी में आते जाएंगे बाकी टाइम शांती धाम में रहेंगे बच्चों को कितना ग्यान मिल रहा है उंचपद पाने के लिए नए किसकी बुद्धे में बैठना सके सिर्फ इतना कहेंगे ग्यान बहुत अच्छा है फिर अपने धंदे धोरी में चले जाएंगे बाहर जाने से माया भुला देती है ताला लगा देती है कई बच्चों का भी ऐसा हाल होता है पूरी धारना होती नहीं पहले अंदर कोई आए तो बोलो यह सब हैं ब्रम्हा कुमार कुमारियां शिब बाबा ब्रम्हा द्वारा विश्णोपूरी की स्थापना कर रहे हैं अभी कल्युग अंत है फिर सत्युग होगा तो ब्रम्हा के बच्चे सब ब्रम्हा कुमार हैं जो फिर देवता बनेंगे ऐसा सर्विस समाचार बाबा को मिलता रहे तो बाबा राय दें प्रन्तु बाबा को पूरा सुनाते नहीं बहुतों पर ग्रहचारी लगती है अभी अभी देखो फर्स्ट क्लास गल देखो थर्ड क्लास बन पड़ते हैं ग्रहे चारी नहोती तो आश्चरयवत भागनती क्यों होते तो बच्चे प्रदशनी में अच्छी तरह जाकर सर्विस करते हैं वहापना समय भी सफल करते हैं बाब दादा को कभी नहीं छोड़ना चाहिए बाबा बच्चे को कुछ भी बोलेगा फिर फॉरण प्यार भी करेगा बाबा की दिल पर बच्चे का कुछ भी रहता नहीं है यहाँ सिर्फ शिक्षा देने के लिए सिखलाते हैं यहाँ बच्चों को टॉली खिलाई चाती है क्योंकि बेहद का बाब है ना लौकिक बाब बाब बाजार से आते हैं तो बच्चे जरूर याद पढ़ेंगे कुछ ना कुछ टॉली ले आते हैं बाहर सेंटर पर टॉली नहीं मिलती यहाँ बाब सम्मुख बैठा है बाबा सब कुछ बच्चे को समझाते हैं यहाँ दौापर से रिशी मुनी जो सतो परधान हैं जिनकी बुद्धी को ताला लगा हुआ नहीं था वे भी कहते थे रच्चता और रच्चना को हम नहीं जानते हैं आज कल्युग में सब की बुद्धी को ताला लगा हुआ है फिर वहा कैसे जान सकेंगे शास्र तो वहारी शी मुनी भी पढ़ते थे तुमको पॉइंट बहुत मिलती हैं समझाने के लिए अच्छा मीठे मीठे सिकी लिद्धे बच्चे उप्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार नमबर एक भगवान हमको पढ़ाकर भगवती भगवान बनाते हैं इसी खुशी वानशे में रहना है रच्चता और रच्चना का ग्यान बुद्धी में रख दूसरों को सुनाना है जैसे बाप किसी बच्चे की बात दिल पर नहीं रखते हैं ऐसे किसी की भी बात दिल पर नहीं रखनी है वर्दान करावनहार की समरीती से सेवा में सदा निर्मान का कार्य करने वाले करमयोगी भव कोई भी करम करमयोगी की स्टेज में परिवर्तन करो सिर्फ करम करने वाले नहीं लेकिन करमयोगी है करम अर्थात वैवहार और योग अर्थात परमार्थ दोनों का बैलंस हो शरीर निर्वह के पीछे आत्मा का निर्वह भूलना चाहे जो भी करम करो वह इशुर्य सेवा अर्थ हो इसके लिए सेवाओं में निमित मात्र का मंत्र वा करनहार की समरीती का संकल्प सदा याद रहे करावनहार भूले नहीं तो सेवा में निर्मान ही निर्मान करते रहेंगे श्लोगन सेवा वा संबंद संपर्क में विघन पढ़ने का कारण है पुराने संस्कार उन संस्कारों से वैराग्य हो। शुक्रिया बाबा शुक्रिया रोस मुरली सुनने के लिए आप शिब बाबा मुरली मदवन चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ताकि डेली शिब बाबा मुरली आपके पास सबसे पहले पहुंचे ओम शान्ती